नमस्कार, Suruchi A1 Kitchen में आपका स्वागत है। सर्दियों में आंवला मार्केट में बहुत ही ज़्यादा मिलता है और आंवला खाना हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है तो हर रोज़ हमें इसका किसी न किसी तरह से सेवन करना चाहिए। जैसे कि आंवला कैंडी, शरबत, अचार, मुरब्बा, आंवले का चाय आदि। तो आज हम देखेंगे आंवला पाउडर घर पर कैसे बनाएँ, इसके फ़ायदे क्या है और इसको स्टोर कैसे करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आंवला पाउडर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक किलो फ्रेश आंवला लिए है। आप यहाँ पे किसी भी क्वांटिटी में आंवला ले सकते हो। सबसे पहले आंवला को धो लेते हैं। तो पानी लिया है, उसमें यह आंवला डाल देंगे और आंवले को अच्छी तरह से हाथों से इस तरह से रगड़ कर धो लेंगे ताकि इसके ऊपर जो भी धूल मिट्टी वह निकल जाए। आंवले को धोने के बाद एक नैपकिन से अच्छे से पोंछ लेंगे। पोंछने से इसका पानी सब निकल जाएगा और जब हम इसे कद्दूकस करेंगे यह फिसलेंगे भी नहीं, तो इसे इस तरह से अच्छे से पोंछ लेंगे। इन्हें पोंछ कर एक थाली में रख रही हूँ मैं। इस तरह से सभी आंवला धोकर पोंछ लेंगे। आंवले में आयरन, फास्फोरस, पोटेशियम, कैल्शियम और भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है। यह हमारी हड्डियों के लिए, दांतों के लिए, नाखून और बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सभी आंवला को कद्दूकस कर लेते हैं। कद्दूकस करते हुए हमें यह ध्यान रखना है कि इसे अच्छे से पकड़कर कद्दूकस करना है। कभी-कभी आंवला फिसल सकता है और हाथ को चोट भी लग सकती है, तो ध्यान रखकर इसे कद्दूकस कर लेंगे। जो गुठली है उसे साइड में निकाल लेंगे। तो इस तरह से सभी आंवला को कद्दूकस कर लेंगे और गुठली को साइड में रख देंगे। हम इन्हें कद्दूकस करके सुखाने वाले हैं। सर्दियों में थोड़ी धूप कम रहती है तो कद्दूकस करने से यह आसानी से सूख जाते हैं। तो इस तरह से सभी आंवला को मैं कद्दूकस करके ले रही हूँ। आंवला खाना बालों के लिए अच्छा होता है। बालों का सफ़ेद होना, बाल टूटना और झड़ने की समस्या, बालों में डैंड्रफ होना, इस तरह से हर एक समस्या पे यह बहुत ही फायदेमंद होता है। आंवला यह ऐसा फल है, आप इसे किसी भी रूप में खाओ, जैसे कि सुखा के, पका के या फिर भिगो के। इसके जो पोषक तत्व है वो सभी इसमें सेम ही रहेंगे, कम नहीं होते। तो यहाँ पे सभी आंवला को मैंने कद्दूकस कर लिया है और गुठलियों को साइड में रखा है। अभी सुखाने के लिए हम इसे थाली में या फिर परात में ऐसे फैला के डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक परात ली है, इसमें इस तरह से इसे फैला के डालेंगे।
तो एक इसमें डाला है, अभी और बचा है तो और एक थाली में मैंने डाल दिया है। तो अभी हम इन्हें धूप में रख देंगे। उससे पहले और एक तरीका है, वो भी आपको दिखा देती हूँ। तो आप इस तरह से आंवले के स्लाइस कर सकते हो। अगर आपको कद्दूकस नहीं करना है तो इस तरह से आप इसके स्लाइस करके भी सुखा सकते हो, लेकिन इन्हें सूखने में थोड़ा टाइम लगता है। थालियों को धूप में रख दिया है, इसके ऊपर एक चुन्नी डाल देंगे ताकि इसमें धूल मिट्टी, बाल या फिर कुछ भी कचरा ना जाए। इन्हें अच्छे से तीन से चार दिन धूप में सुखाएँगे। दूसरे दिन ढक्कन निकाल के आंवले को थोड़ा सा मिक्सअप करेंगे और फिर से धूप दिखाएँगे ताकि जो सूखा हुआ आंवला है वो नीचे जाए और नीचे का गीला आंवला ऊपर आके यह अच्छे से सूख जाए। तो इन्हें अच्छे से सूखने देंगे। आंवला सुखाने के लिए समय थोड़ा कम ज़्यादा लग सकता है क्योंकि धूप कितनी अच्छी है यह उस पर डिपेंड करता है। आंवले को जो पीसेस में कट किया हुआ है वह थोड़ा मोटा रहता है तो उसे सूखने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। कद्दूकस किया हुआ आंवला जल्दी सूख जाएगा। आंवले को मैंने पहले ही सुखा के रखा था। कद्दूकस किया हुआ आंवला और बारीक पीसेस में कट करके रखा था वह आंवला दोनों तरह से मैंने सुखा के रखा है। तो इसकी पाउडर बनाएँगे अब। जो कद्दूकस किया आंवला है वह तीन से चार दिन में अच्छे से सूख गया था और जो पीसेस में कट किया था उसे सूखने के लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा था। यह धूप पे भी डिपेंड करता है। तो अभी हम कद्दूकस किया हुआ आंवले की पाउडर बनाएँगे। तो मिक्सर के जार में यह डाल दिया है और इसकी पाउडर बना ली है। तो इसे एक छन्नी से छान लेंगे। छानने के बाद जो मोटा बचेगा वह मिक्सर के जार में फिर से डालकर उसे पीस लेंगे। आंवला को पीसने के बाद तुरंत ढक्कन नहीं खोलना है, वरना जो आंवला पाउडर रहती है वह थोड़ी हवा में उड़ती है। तो इसे एक से डेढ़ मिनट ऐसे ही रखेंगे मिक्सर के जार को और उसके बाद ढक्कन खोलकर इसे छान लेंगे। तो मैंने इसे पीस लिया है, फिर से छान लेते हैं। कद्दूकस किए हुए आंवला और बारीक पीसेस में कट किए हुए आंवला, इनमें से जो कद्दूकस किए हुए आंवले हैं उसकी पाउडर बहुत ही अच्छे और आसानी से निकलती है। जो बारीक पीसेस में कटे हुए आंवला होते हैं वह थोड़े सख्त होते हैं तो मिक्सर में से निकालने के लिए उसे थोड़ा टाइम लगता है। तो इस तरह से मैंने पाउडर बना ली है, आप देख सकते हो। मेरा बहुत सारा आंवला सूखा हुआ था, उसमें से मुझे जितनी लग रही थी उतनी मैंने पाउडर बना ली है और बाकी का मैं एक एयर टाइट कंटेनर में भर के सूखे हुए आंवला को स्टोर कर लूँगी और जब भी हमें आंवला पाउडर की ज़रूरत हो हम बनाएँगे उसे। इस आंवला पाउडर को एक एयर टाइट कंटेनर में भर के स्टोर कीजिए और इसे एक से दो साल आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो।
आंवला पाउडर को एयरटाइट कंटेनर से निकालते वक्त यह ध्यान रखना है, चम्मच हमेशा हमें सूखा ही लेना है। अगर आप गीला चम्मच इसमें डालोगे तो हमारी आंवला पाउडर जल्दी ख़राब हो सकती है।
इस आंवला पाउडर को इस्तेमाल कैसे करें तो आप इसे पानी में डालकर उबालकर छान के पी सकते हो, जिससे कि हमारा मेटाबॉलिज्म अच्छा रहता है। आप इसकी चाय बना के पी सकते हो, जिससे भी हमारी हेल्थ अच्छी रहती है।
बाल सफ़ेद है तो आप इसे बालों में लगा सकते हैं, नेचुरली काला कलर आ जाएगा। हेयर ग्रोथ के लिए आप इसे मेहंदी में डाल के लगा सकते हो। बालों को घना बनाने के लिए कोकोनट ऑयल में डाल के लगा सकते हो। तो आज हमने बहुत ही आसान तरीके से आंवला पाउडर को घर पे बनाया है और इसके फ़ायदे भी देखे हैं। आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.